नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand में दिखा बंद का असर। नियोजन नीति के विरोध में छात्र संगठनों द्वारा बुलाया गया Jharkhand बंद का असर पूरे राज्य में देखने को मिल रहा है। सुबह से ही जगह जगह पर छात्र सड़क पर उतरकर दुकानों को बंद करा रहे हैं। हाथों में तख्तियां लिए सभी साठ चालीस नियोजन नीति को रद्द करने की मांग कर रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ पुलिस प्रशासन भी बंद को लेकर अलर्ट है। हालांकि अभी तक किसी भी जिले से हिंसक प्रदर्शन की सूचना नहीं है। बता दें, Jharkhand बंद का असर गिरिडीह में व्यापक तौर पर देखने को मिल रहा है। सैकड़ों की संख्या में छात्र संगठनों सड़क पर उतर कर प्रदर्शन कर रहे हैं। सभी हाथों में तख्तियां लिए नियोजन नीति का विरोध कर रहे हैं। वहीं छात्र शहर के झंडा मैदान के समीप सड़क पर बैठ गए हैं और प्रदर्शन कर रहे हैं। बता दें, कई छात्र गिरिडीह देवघर मुख्य मार्ग को जाम कर दिया है। सभी सार्जेंसी बोस स्कूल के समीप बैठे हुए हैं। छात्रों के प्रदर्शन से सड़कों पर वाहनों की लंबी कतार लग गई है। इधर विरोध प्रदर्शन को लेकर डीएसपी मुख्यालय संजय राणा, नगर थाना प्रभारी आर्यन चौधरी दल बदल के साथ मौके पर पहुंचे हैं। Jharkhand बंद की वजह से Ranchi के ज़्यादातर स्कूल बंद। Jharkhand स्टेट स्टूडेंट यूनियन ने साठ चालीस नियोजन नीति को वापस कर झारखंडी हित में नियोजन नीति लागू करने की मांग को लेकर 19 अप्रैल को संपूर्ण Jharkhand बंद बुलाया है। इसे देखते हुए शहर की सभी प्रमुख स्कूलों के प्रबंधन ने संस्थान बंद रखने की घोषणा कर दी है, जबकि Jharkhand एकेडमिक काउंसिल की ग्यारहवीं की बोर्ड समेत विश्वविद्यालय की परीक्षा स्थगित कर दी गई। बता दें, डीएसपीएमयू में 19 अप्रैल को होने वाली यूजी सेमेस्टर फाइव और पीजी सेमेस्टर थ्री की परीक्षा स्थगित कर दी गई। ये परीक्षाएं अब 24 अप्रैल को होगी। वहीं बीएयू में सब्जेक्ट मैटर स्पेशलिस्ट का 18 अप्रैल को होने वाला इंटरव्यू स्थगित कर दिया गया। इसके अलावा एग्रोमेंट ऑब्जर्वर की नियुक्ति के लिए 24 अप्रैल को होने वाला इंटरव्यू भी स्थगित कर दिया गया है। Jharkhand बंद में 30 समर्थक हिरासत में, एसएसपी ने दी चेतावनी। Jharkhand बंद का Ranchi में मिला जुला असर दिख रहा है। Ranchi में किसी भी तरह की स्थिति से निपटने के लिए भारी संख्या में सुरक्षा बलों की तैनाती की गई है। इसके अलावा Ranchi में 30 से ज़्यादा बंद समर्थक को हिरासत में ले लिया गया है। बता दें, छात्र संगठनों के Jharkhand बंद का Ranchi में मिला जुला असर देखने को मिल रहा है। विधि व्यवस्था को सामान्य बनाए रखने के लिए खुद किशोर कौशल ने मोर्चा संभाल रखा है। वहीं अल्बर्ट एका चौक पर पहुंचे सीनियर एसपी किशोर कौशल ने कहा है कि अभी तक स्थिति सामान्य है। विधि व्यवस्था को बनाए रखने के लिए बड़ी संख्या में पुलिस बल और अधिकारियों की तैनाती की गई है। वहीं बड़ी संख्या में दंडाधिकारी भी जगह जगह पर तैनात किए गए हैं। Ranchi समेत कई जिलों में सड़क पर उतरे छात्र साठ चालीस नाई चलतों का नारा। Jharkhand में नई नियोजन नीति के खिलाफ छात्र आंदोलन कर रहे हैं। Ranchi, गिरिडीह, जमशेदपुर, साहेबगंज, dumka समेत कई जिलों में Jharkhand बंद का असर दिख रहा है। राजधानी Ranchi के मोराबादी मैदान और अल्बर्ट एका चौक पर छात्र संगठनों ने सड़क पर उतरकर प्रदर्शन किया और साठ चालीस नाई चलतों का नारा लगाया। वहीं साहेबगंज में भी आदिवासी कल्याण छात्रावास के छात्र नायक मनोहर मरांडी और आदिवासी छात्रावास के छात्र नायिका शर्मिला टुड्डू के नेतृत्व में साहेबगंज शहर में बाजार बंद कराया गया।
साठ चालीस नियोजन नीति के विरोध में शहर के प्रमुख मार्ग होते हुए साक्षरता चौक को जाम कर प्रदर्शन किया गया। वहीं जमशेदपुर के करंडीह चौक में Jharkhand स्टेट स्टूडेंट यूनियन ने Jharkhand के वर्तमान नियोजन नीति साठ चालीस के विरोध एवं खतियान आधारित नियोजन व स्थानीय नीति मांग को लेकर करंडीह चौक में धरने पर बैठे। दोनों और सड़कों पर गाड़ियां की कतार लगी रही। Ranchi में 50 से अधिक बंद समर्थकों को पुलिस ने हिरासत में लिया। Ranchi में 50 से 60 बंद समर्थकों को पुलिस ने हिरासत में ले लिया है, जिसमें Jharkhand state student union Ranchi के छात्र नेता देवेंद्र नाथ महतो, मनोज यादव, योगेश भारती, ओम प्रकाश महतो, शुक्ला जी, पप्पू कुमार समेत कई लोग शामिल हैं। बता दें, Jharkhand के व्यस्त बरही चौराहा पर वाहनों का आवागमन आम दिनों की तरह जारी है। वहीं Jharkhand बंद का कोई प्रभाव नहीं दिखा। बंद कराने भी कोई सड़क पर नहीं उतरा। दोपहर लगभग एक बजकर पैंतालीस मिनट के समय का बरही चौक की स्थिति सामान्य रही। वहीं Ranchi के ग्रामीण इलाकों में भी बंद का मिला जुला असर दिखाई दिया। बंद समर्थकों ने रातू में सड़क जाम करने का प्रयास किया, लेकिन मौजूद पुलिसकर्मी सड़क जाम को हटा दिया। रातू पुलिस प्रशासन के द्वारा सड़क खोल दिया गया है। सीएम Hemant बोले, जगन्नाथ दा के 1932 का सपना पूरा करेंगे। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा है कि 1932 का विषय अभी खत्म नहीं हुआ है, यह जिंदा है और जगन्नाथ दा की सोच के अनुरूप इसे आगे बढ़ाएंगे, उनका सपना पूरा करेंगे। बता दें, मुख्यमंत्री मंगलवार को दिवंगत शिक्षा मंत्री जगन्नाथ महतो के श्राद्ध कर्म में भाग लेने चंद्रपुरा प्रखंड के आलार्गो गांव स्थित उनके आवास पर पहुंचे थे। मुख्यमंत्री ने कहा है, जगन्नाथ दा के नहीं रहने के कारण परिवार के ऊपर दुखों का जो पहाड़ टूटा है, उससे कहीं ज़्यादा हमारी पार्टी और संगठन के लिए तकलीफदेह घटना है। उनकी जगह कोई नहीं ले सकता, लेकिन यह जरूर है कि संभव भी है कि उनकी सोच और उनके विचारों को कैसे जिंदा रखा जाए। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने स्वर्गीय महतो की पत्नी बेबी देवी व पुत्र अखिलेश महतो उर्फ राजू से मुलाकात कर उन्हें ढांढस बढ़ाया। गिरिडीह में दिखा Jharkhand बंद का असर। नियोजन नीति के विरोध में छात्र संगठनों के द्वारा बुलाए गए Jharkhand बंद का असर गिरिडीह में भी देखने को मिल रहा है। सैकड़ों की संख्या में छात्र संगठनों के सदस्य छात्रों के साथ मिलकर सड़क पर उतरकर प्रदर्शन कर रहे हैं। वहीं काफी संख्या में छात्र हाथों में तख्तियां लेकर सरकार के द्वारा बनाए गए नियोजन नीति के खिलाफ सड़क पर उतरकर प्रदर्शन कर रहे हैं। छात्र शहर के झंडा मैदान के समीप सड़क पर बैठ गए और प्रदर्शन कर रहे हैं। वहीं छात्र गिरिडीह देवघर मुख्य मार्ग को सर्जेंसी बोस स्कूल के समीप बैठकर प्रदर्शन कर रहे हैं। छात्रों के द्वारा प्रदर्शन किए जाने के कारण सड़कों पर दोनों ओर वाहनों की कतार लगी हुई है। ईडी ने जब्त की वीरेंद्र राम की उनचालीस करोड़ की संपत्ति। ग्रामीण कार्य विभाग के निलंबित मुख्य अभियंता वीरेंद्र राम व उनके परिवार के सदस्यों से जुड़ी उनचालीस पॉइंट दो आठ करोड़ रुपए की चल अचल संपत्ति को ईडी ने बुधवार को जब्त कर लिया है। पद का दुरुपयोग कर आय से करोड़ों की चल अचल संपत्ति बनाने वाले वीरेंद्र राम के विरुद्ध मनी लॉन्ड्रिंग मामले में ईडी ने यह कार्रवाई की है। बता दें, जब्त संपत्तियों में दिल्ली, जमशेदपुर व Ranchi स्थित फार्मा हाउस, फ्लैट, डुप्लीकेट बंगला, जमीन और बैंक खाते में पड़े करीब छत्तीस लाख रुपए शामिल है। वहीं ईडी ने एसीबी जमशेदपुर की दर्ज प्राथमिकी के आधार पर मनी लॉन्ड्रिंग के तहत जांच शुरू कर दी है।
ईडी को जांच में पता चला है कि Ranchi में ग्रामीण कार्य विभाग में मुख्य अभियंता के पद पर पदस्थापित रहने के दौरान वीरेंद्र कुमार राम ने ठेकेदारों को टेंडर आवंटित करने के एवज में उनके कमीशन के नाम पर अवैध संपत्ति अर्जित की थी। Jharkhand बंद का असर, तीर धनुष व लाठी डंडे के साथ सड़क पर उतरे छात्र। नियोजन नीति को लेकर बुधवार को आहूत Jharkhand बंद जिला मुख्यालय में असरदार है। अधिकतर बड़े निजी स्कूल बंद है। अब तक मार्केट भी पूरी तरह बंद है। आंदोलनकारियों ने पश्चिमी रेलवे फाटक को बंद करा दिया है, जिससे उस मार्ग से आवागमन पूरी तरह से बंद है। सुबह सात बजे के करीब ही साहेबगंज कॉलेज में स्थित आदिवासी छात्रावास के छात्र तीर धनुष व लाठी डंडे के साथ सड़क पर उतर गए। वहीं टमटम स्टैंड के पास तीनों ओर जाने वाली सड़क को बांस बल्ला लगाकर बंद कर दिया गया। इस दौरान छात्र Hemant सोरेन व शिबू सोरेन के विरोध में नारेबाजी कर रहे थे। बता दें, यहाँ सड़क जाम करने के बाद सभी आंदोलनकारी छात्र जुलूस की शक्ल में रेलवे स्टेशन की ओर पहुंचे और पश्चिमी फाटक को बंद करा दिया। आंदोलनकारियों के डर से शहर की दुकानें नहीं खुली। राजभवन ने लौटाया पिछड़ों के 27 प्रतिशत आरक्षण वाला बिल। Jharkhand में आरक्षण संशोधन अधिनियम 2022 को राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने सरकार को वापस लौटा दिया है। राजभवन ने बिल को लेकर सरकार को फिर से समीक्षा करने का सुझाव दिया। बता दें, राजभवन से बिल को लौटाए जाने के बाद ओबीसी, एसटी और एससी के आरक्षण प्रतिशत में बढ़ोतरी का मामला लटका दिया है। Hemant सरकार को राजभवन से झटका लगा है। बता दें, राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने Jharkhand पदों एवं सेवा के रिक्तियों में आरक्षण संशोधन अधिनियम 2022 को वापस लौटा दिया। राजभवन सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक मार्च के पहले सप्ताह में ही बिल को लौटाया गया। राजभवन की ओर से सरकार को बिल पर फिर से समीक्षा करने का सुझाव दिया गया है। आपको बता दें कि राज्य सरकार ने ओबीसी, एससी और एसटी के आरक्षण प्रतिशत में बढ़ोतरी कर संशोधन बिल को पारित कराने के लिए 11 नवंबर 2022 को विधानसभा का विशेष सत्र बुलाया था। अल्बर्ट एक्का चौक पर दुकानें बंद, डीएसपी के नेतृत्व में पुलिस तैनात। छात्र संगठनों के Jharkhand बंद का राजधानी Ranchi में मिला जुला असर दिखा। मेन रोड में ज़्यादातर दुकानें, व्यावसायिक प्रतिष्ठान बंद हैं, लेकिन सड़क पर निजी वाहन सामान्य दिनों की तरह ही चली। बता दें, साठ चालीस नियोजन नीति के खिलाफ छात्र संगठनों ने तीन दिवसीय महाआंदोलन की घोषणा की थी। इस महाआंदोलन के अंतिम दिन आज Jharkhand बंद का आह्वान छात्र संगठनों ने किया है। छात्रों के बंद का अभी मिला जुला असर देखने को मिल रहा है। वहीं राजधानी के अति व्यस्त परमवीर अल्बर्ट एक्का चौक पर भी जहां सभी व्यवसायिक प्रतिष्ठान बंद हैं, वहीं निजी वाहनों का परिचालन सामान्य है। ऑटो और ई रिक्शा का परिचालन नहीं हो रहा है, तो नगर निगम की सिटी बसें भी अभी नहीं चल रही है। गिरिडीह में सड़क पर उतरे छात्र साठ चालीस नाई चलतों के नारे। राज्य सरकार की नई नियोजन नीति को लेकर Jharkhand बंद का गिरिडीह में आंशिक असर देखने को मिला है। शहर और कुछ इलाके में सड़क पर उतरकर छात्रों ने नारेबाजी की है। बंद को देखते हुए पुलिस भी मुस्तैद है। बता दें, Jharkhand में नई नियोजन नीति के खिलाफ छात्र संगठन आंदोलन कर रहे हैं। बुधवार को छात्र संगठनों द्वारा Jharkhand बंद का आह्वान किया गया। इस बंद के आह्वान के तहत गिरिडीह में भी छात्र सड़क पर उतरे। छात्रों ने साठ चालीस नाई चलते के नारे के साथ शहरी इलाके में प्रदर्शन किया है। यहाँ आंदोलन की शुरुआत झंडा मैदान से की गई। झंडा मैदान के पास छात्रों ने सड़क को जाम कर दिया। कुछ देर तक जाम करने के बाद हाथ में तख्ती लेकर छात्र नारेबाजी करते हुए शहर का भ्रमण किया। इसी तरह ग्रामीण इलाके में भी सड़क पर उतरे।
Ranchi में 28 अप्रैल से लगेगा India international mega trade fair. Ranchi के मोराबादी मैदान में 28 अप्रैल से 8 मई तक India international mega trade fair लगेगा। इसमें 9 देशों और 15 राज्यों को यूनिक प्रोडक्ट के 350 स्टॉल लगाए जाएंगे। बता दें, राजधानी में 28 अप्रैल से 8 मई तक India international mega trade fair का आयोजन हो रहा है। मोराबादी मैदान में Jharkhand चेंबर ऑफ कॉमर्स और जीएस मार्केटिंग एसोसिएट के संयुक्त तत्वावधान में आयोजित हो रहे इस India international mega trade fair में Thailand, Afghanistan, Turkey, Egypt, Bhutan, Iran समेत 9 देशों और 15 राज्यों के यूनिक प्रोडक्ट के साथ 350 स्टॉल लगेंगे। धन्यवाद।